बाई आज की वीडियो में हम compare करेंगे Samsung Exynos 980 प्रोसेसर को Samsung के ही Exynos 990 प्रोसेसर से और बाई दोनों ही प्रोसेसर Samsung द्वारा बनाएं गए सबसे ज़्यादा powerful प्रोसेसर में से एक है और सबसे ज़्यादा latest प्रोसेसर से तो बाई comparison होने वाला है लॉंच डेट के अगर हम बात करें Exynos 980 लॉंच हुआ था 4 सितमबर 2019 को मही पर Exynos 990 को लॉंच किया गया था Exynos 980 के एक मही ने 20 दिन बाद यानि कि 24 अक्टूबर 2019 को यानि कि रिकॉर्डिंग डेट पर अगर लेटेस प्रोसेसर की बात करें तो Exynos 990 ज्यादा लेटेस प्रोसेसर है CPU clock speed के अगर हम भाई बात करें तो Exynos 980 के अंदर आपको dual cluster architecture देखने के लिए मिलता है यानि कि यहां पर 2 core आपको मिल जाते है performance के लिए cortex A77 के साथ में clock speed आपको मिल जाते है 2.2 GHz की बचे वो जो 6 core है वो मिलता है आपको efficiency के लिए वहाँ पर आपको मिलता है cortex A55 CPU जिसको clock किया गया है 1.8 GHz पे Exynos 990 के अगर हम बात करें यहां पर tri cluster architecture आपको देखने के लिए मिलता है जो पहले 2 core है वो मिलते performance के लिए और वहाँ पर आपको मिलता है Samsung का खुद का बना है वहा Mangus 5 वाला CPU जो की based है cortex A76 पे अगले जो 2 core है वो भी आपको मिलते performance के लिए जहां पर मिलता है आपको ARM cortex A76 CPU और आखरी के जो 4 core है वो मिलते efficiency के लिए जहां पर आपको मिलता है cortex A55 CPU CPU के मामले में अगर बात करें तो भाई Exynos 980 के अदर आपको latest वाले CPU मिलता है A77 के रूप में लेकिन यहां पर जो Samsung का बना है वो खुद का CPU है Mangus 5 जो की based है cortex A76 पे वो ज़्यादा बेटर लगता है मेरेको Exynos 990 के अदर तो हलका सा advantage मैं यहां पर दूँगा Exynos 990 को CPU fabrication process की अगर हम बात करें तो उसके पहले बात करते है fabrication process की fabrication process का मतलब यह होता है जब processor बनाया गया है तो उसके semiconductor का size क्या रखा गया है और semiconductor का size जितना कम होता है processor के, processor उतना better perform करता है energy efficiency उतनी better देखने के लिए मिलती है और उतना ही कम heating का issue देखने के लिए मिलता है यहां पर अगर हम इस comparison की बात करते है तो Exynos 980 को process किया गया है 8 nanometer technology पर वहीं पर जो Exynos 990 है उसको process किया गया है 7 nanometer technology पर यहनि कि better fabrication process आपको Exynos 990 में देखने को मिलती है CPU architecture and cores की अगर हम बात कर लें यहां पर दोनों ही processor 64 bit के octagon processor है यानि कि multitasking के लिए और task distribution के लिए दोनों ही processor के अंदर आपको 8-8 core मिलते है GPU यानि graphic processing unit के अगर हम बात करें तो दोनों ही processor में बहुत ही तगड़े GPU देखने के लिए मिलते है दोनों processor से gaming और graphics की performance तगड़े आपको मिल जाएगी comparison के अगर बात करते है तो exynos 990 के अंदर आपको मिलता है ARM Mali G76 MP5 GPU अच्छा GPU है तगड़ा GPU है और भाई latest GPU है अगर हम बात करते है exynos 990 की तो इसके अंदर आपको even better GPU देखने के लिए मिलता है और जादा latest GPU देखने के लिए मिलता है यहाँ पर आपको मिलता है ARM Mali G77 MP1 GPU जो graphic processing unit के मामले में हलका से advantage ले जाता है exynos 990 RAM support के अगर हम बात करें तो exynos 980 के अंदर आपको dual channel LPDDR4X RAM का support मिलता है maximum RAM size किया मिलता है यह कहीं भी mention नहीं है साथ ही साथ जो RAM frequency है वो भी कहीं पर भी mention नहीं की गई है exynos 990 के अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको dual channel LPDDR5 RAM का support मिलता है maximum RAM size आपको मिल जाता है 12GB तक और RAM frequency आपको मिल जाता है 2750 MHz की तो यहाँ पर exynos 990 बैटर लगता है क्योंकि यहाँ पर LPDDR5 RAM का support मिलता है storage support के अगर हम बात करें भाई तो दोनों ही processors के अंदर आपको EMMC 5.1, UFS 2.1 और UFS 3.0 तीनों टाइब की storage का support मिल जाता है अब भाई अगर हम कोई ऐसा phone purchase करते हैं जहाँ पर यह दोनों में से एक processor लगा हुआ है और EMMC 5.1 वाला storage मिलता है तो यह सबसे ज़्यादा खराब बात है उस phone को नहीं खरीदना चाहिए उस phone को नहीं खरीदना है बात करें UFS 2.0 वाला storage हमको मिलता है UFS 2.1 वाला storage अगर हमको मिलता है तो यह अच्छी बात है भाई तक का camera देखने के लिए मिल सकता है लेकिन दोनों processor में difference आता है dual camera के support में जहाँ पर exynos 980 के अंदर आपको 20 प्लस 20 megapixel का dual camera support मिलता है वही पर exynos 990 के अंदर आपको 24.8 megapixel plus 24.8 megapixel के dual camera का support मिल जाता है camera support के मामले में भी advantage ले जाता है exynos 990 video capture resolution के अगर बात की जाए तो exynos 980 से आप 4K ultra HD video तक record कर सकते है 2160 pixel 4K ultra HD video record करने पर आपको frame rate मिल जाता है 120 frame per second का माही पर exynos 990 के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 8K video को option मिल जाता है 43 20 pixels पर 8K ultra HD video आप record कर सकते है 30 frame per second पर और 2160 pixel पर 4K ultra HD video तक आप record करी सकते है महाँ पर आपको 120 frame per second का option मिल जाता है exynos 980 के अंदर आपको उतना ज्यादा अच्छा video capture resolution नहीं मिलता है जितना 990 में मिलता है लेकिन बहुत अच्छा मिलता है 980 के अंदर 8K नहीं मिलता है दिस्प्ले सपोर्ट के अगर हम बात करें तो exynos 980 के अंदर आपको WQHD plus display का support मिल जाता है जहाँ पर resolution आपको मिल जाता है 3360 by 1440 pixels का महीपर हम अगर बात करते हैं exynos 990 की तो यहाँ पर आपको WQUXGA display का support मिल जाता है दिस्प्ले सपोर्ट के मामले में exynos 990 के अंदर आपको बैटर डिस्प्ले सपोर्ट मिलता है बाई LTE modem की बात करें तो यहाँ पर exynos 980 के अंदर आपको integrated 5G LTE modem देखने के लिए मिलता है जहाँ पर download की speed आपको मिल जाती है 5G network पे 2.55 Gbps की और LTE network पे आपको download speed मिल जाती है 1 Gbps तक की वही पर बात करें upload speed की तो 5G network पे 1.28 Gbps की upload speed मिल जाती है और LTE network पे आपको 200 Mbps तक की upload speed देखने के लिए मिल जाएगी 980 में 990 के अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपको exynos 5123 modem देखने के लिए मिलता है download की speed 5G network पे आपको मिल जाती है 5.1 Gbps की और LTE network पे आपको मिल जाती है 3 Gbps तक की upload speed की अगर बात की जाए तो upload speed सेम है दोनों प्रोसेसर की भाई 1.28 Gbps की 5G network पे और LTE network पे 200 Mbps की लेकिन जो download speed मिलती है वो बहुत जादा बेटर मिलती है exynos 990 में एंटूटू और Geekbench score की अगर हम बात करें भाई तो दोनों ही प्रोसेसर के एंटूटू और Geekbench score अभी तक आउट नहीं हुए है जैसे ही आउट होते हैं मैं इंस्टाग्राम पे अपडेट कर दूँगा तो अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे अभी तक follow नहीं किया है तो please मुझे इंस्टाग्राम पे follow कर लीजिए मेरा इंस्टाग्राम हैंडल आपको screen के ऊपर और description box में मिल जाएगा तो भाई ये था comparison Samsung Exynos 980 processor का Samsung Exynos 990 processor से और भाई 990 जो processor है न वो कहीं ने कहीं थोड़ा ज़्यादा powerful है इसके अंदर आपको better CPU देखने के लिए मिलता है हलाकि यहाँ पर clock speed नहीं open की गई है कितनी है लेकिन Samsung के खुद के बनाये हुए मंगूस वाले core आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलते है तो obviously यहाँ पर betterment इसमें किया गया है CPU के मामले में 990 better है GPU के मामले में 990 better है camera support आपको 990 में ज्यादा अच्छा देखने के लिए मिलता है साथी में बात की जाए भाई storage support आपको दोनों में एक जैसा मिलता है RAM support आपको 990 में better देखने के लिए मिलता है और भाई बहुत सारी चीज़ा आपको 990 में better देखने के लिए मिलती है यानि कि एक बहुत अच्छा सा upgrade Samsung के तरफ से इस processor में किया गया है तो इस comparison का इस battle का जो ultimate winner निकल के आता है वो निकल के आता है Samsung Exynos 990 processor आप मैं को comment करके बताना भाई आपको दोनों में से कौनसा processor ज्यादा better लगा है comment करके जरूर से बता देना वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर देना अपने दोस्तों के साथ share कर देना चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल subscribe कर देना bell icon दबा देना all all option select कर देना ताकि मेरे वीडियो के notifications पहुँच जाएंगे तुरंद से मैं विलूँगा आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई